दोस्तों आजकल फिल्मों के साथ साथ छोटे परदे के मेकर्स भी किसिंग सीन्स को लेकर काफी जादा ओपन हो रही है जो आज सीरियल्स में किसिंग और बोल्ड सीन्स डालने के पीछे नहीं रहते हैं बलकि पीछे की वज़ा धेर सारी पॉब्लिसिटी और लाइम लाइट होती है इन्हे के कारण शो को काफी जादा ट्यार पी भी मिल जाती है और बस यही वज़ा है कि टीव इंडस्ट्री में भी कई ऐसे अभिनेत्रिया हैं जो अपने काम को बचाने के लिए किसिंग सीन्स तक देने के लिए रेडी हो जाती है लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि टीव इंडस्ट्री में बहुत सी ऐसे अक्ट्रिस शामिल हैं जो शोज में किसिंग सीन्स नहीं करती हैं उन्होंने कभी भी फेमस होने के लिए ऐसे सीन्स को नहीं किया है और हमेशा ही जब उन्हें ऐसे सीन्स के ओफर्स होते हैं तो वो सीधा ही मना कर देती हैं तो आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी ही चुनिंदा एक्ट्रसेस से रूबरू करवाने वारे हैं जो टीवी शोज में किसिंग सेन्स देने से मना कर चुकी हैं तो आईए जल्दे से जान लेते हैं कि कौन सी है वो एक्ट्रसेस इस कड़ी में सबसे पहरा नाम शामिल है अभी नित्रे द्रुष्टी धामी का जिन्हों ने अपनी जीवन में एक से बढ़कर एक सफल सीरियल्स और शोज दिये हैं जिनमें अधिक तर शोज रोमांटिक थीम पर ही बेस्ट होते हैं और इसे के चलते एक शोज के दौरान मेकर्स ने इनसे किसिंग सीन देने के लिए कहा था लेकिन द्रुष्टी ने उन डायरेक्टर को तुरंट मना कर दिया जबकि मेकर्स इन्हें इसके लिए काफी अच्छी खासी रकम भी दे रहते लेकिन द्रुष्टी धामी ने मेकर्स को ये कहते हुए मना कर दिया कि वो बहुत ही conservative family से आती हैं नमबर दो कृतिका सेंगर अब इस लिस्ट में कृतिका सेंगर का भी नाम शुमार है जिन्होंने कभी छोटे कपड़े तक नहीं पहने तो kissing scenes देने के बारे में तो क्या ये सोच भी नहीं सकती है इसलिए बार बार जब भी इन्हें kissing scenes आफर किये गए हैं तब तब इन्होंने मना कर दिया है इसका एक उदारन ये भी है कि जब कसम तेरे प्यार के शो में इन्हें अपने को स्टार शरद मलोतरा के साथ भी kissing scenes देने के लिए कहा गया था तो इन्होंने साफ साफ अंकार कर दिया था इनके ऐसे सीन्स ना करने के पीछे की वच्छा पहली तो ये है कि इन्हें ऐसे सीन्स देना ही बिल्कुल पसंद नहीं है और दूसरी यही के साथ ही इनके पति इन्निकेतन धीर को इनका ओन स्क्रीन पर ऐसे सीन्स देना पसंद नहीं है और ये अपने पती का काफी ज़्यादा सम्मान और रिस्पेक्ट करती है इसलिए ये कभी भी ओन स्क्रीन पर किसिंग सीन्स नहीं करती है अब इस लिस्ट में एक नाम अभी ने तुरी दिपिका ककर का भी शुमार है जिन्हें अकसर टीवी पर बड़ी ही साधगी और शालीनता भरे अंदास में देखा जाता है अर दिपिका ककर परदे के साथ-साथ असल जिन्दगी में भी जाधा साधगी भरी जिन्दगी ही जीना पसंद करती है वैल ये बात तो हर कोई जानता है और यही वचाह भी है इनकी फैंस की इनकी इसी खूबी के लिए ने जाधा पसंद भी करते हैं अपनी इमेज को बिल्कुल भी खराब नहीं करना चाहती है नमबर चार सनाया इरानी अब इस लिस्ट में एक नाम सनाया इरानी का भी शामिल है जिन्हें आज आक्टिंग को अपनाई हुए करीब 9 साल हो चुके हैं और इन बीते 9 सालों में इन्हें कई आक्टिंग के ओफर् दूस नहीं करती हैं और इसी के चलते इस लिस्ट में अपना नाम ये शुमार कर लेती हैं तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि नाइक प्रोसेस का किसिंग सीन देने का फैसला सही है या गलत आप इस बारे में क्या कुछ सोचते हैं आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में कम हमें बता सकते हैं और साथ एटीव इंडस्ट्री से जुड़े ऐसी ही और मसालेदार खबरों को जानने पाने और देखने के लिए आप हमारे चानल को तुरन सब्सक्राइब करें